बच्चों, आज हम लोग अपने Alternating Current के चैप्टर में प्रत्यावर्ती धारा के पाठ्यक्रम के अंतर्गत चोक कुंडली, एक छोटी सी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है चोक कॉइल, जिसको हम चोक कुंडली कहते हैं, उसके बारे में अध्ययन करेंगे। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि कोई अगर Alternating Current सर्किट है, जैसे फ्लोरोसेंट ट्यूब है या ट्यूबलाइट है, आप देखते हैं कि उसकी सर्किट में उसके पास एक छोटी सी डिबिया जो है, डिब्बी जैसी डिवाइस होती है, जिसको हम ऐड कर देते हैं, जिसको हम चोक कॉइल, चोक कुंडली कहते हैं। तो चोक कुंडली का मुख्य कार्य क्या है? चोक कुंडली का मुख्य कार्य ये है कि वो Alternating Current सर्किट में प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में जब हम चोक कुंडली को अटैच कर देते हैं कि ये तो जो वैद्युत ऊर्जा होती है, वैद्युत ऊर्जा उष्मा के रूप में व्यक्त होती है, तो वैद्युत ऊर्जा का वो लॉस नहीं करने देता चोक कुंडली। तो हम ये कह सकते हैं कि चोक कुंडली एक प्रकार की वह इलेक्ट्रॉनिक युक्ति है जो किसी परिपथ में लगाने पर, प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में लगाने पर वैद्युत ऊर्जा का क्षय नहीं होने देती है, उसको हम चोक कुंडली कहते हैं। तो चोक कुंडली के फॉर्मेशन में हम लोग देखते हैं कि चोक कुंडली बनाते कैसे हैं। तो चोक कुंडली के बनावट के लिए ये नरम लोहे का पतला पतला तार का बंडल होता है और उसको आपस में लैमिनेट कर देते हैं। तो चोक कुंडली इस तरीके से आपकी ये बनाई जाती है। जैसे ये पतला पतला ये नरम लोहे की ये पतली पतली तार छड़ें होती हैं, बहुत पतली पतली, और इसका एक बंडल बना लेते हैं। बंडल इसलिए बना लेते हैं कि इसको हम पूरी एक मोटी छड़ भी ले सकते हैं, लेकिन एक पूरी एक मोटी छड़ नहीं लेते आ, इसको पतला पतला बंडल बना लेते हैं, पतले पतले तारों का बंडल बना लेते हैं, क्योंकि ईडी करंट जो आ, आपकी भंवर धारा उत्पन्न होती है, वो भंवर धारा से बचने के लिए हम पतला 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 नरम लोहे का तार ले लेते हैं। तो आपके दिमाग में ये बात आ जाती है कि आखिर हम पूरी रॉड क्यों नहीं लेते, जैसे हमें एक पतला सा नरम लोहा लेना है, तो जैसे हम ये पूरा ये नरम लोहे लोहे का पूरा इतना मोटा है, इतने परिच्छेद क्षेत्रफल का एक ही आ, हम छड़ ले लें, उसके ऊपर हम तार लगा दें तो चोक कुंडली अच्छी बनेगी कि नहीं बनेगी। तो इस प्रश्न का जवाब आपका ये होगा कि इसको पतले पतले तारों के रूप में लेकर के गुच्छा बना लेते हैं। तो पतले पतले तारों का गुच्छा इसलिए बनाते हैं कि जो ईडी करंट है, जब ये यूनिफॉर्म एक होगा, एलोन होगा, तो इसमें ईडी करंट बड़ी आसानी से क्रिएट हो जाएगी, पैदा हो जाएगी, और उसकी वजह से भी ऊर्जा का लॉस होगा और ये उष्मा होगी और वो अपरेटस आपका गर्म होगा। तो इस बात से ईडी करंट से बचने के लिए, भंवर धारा से बचने के लिए हम इसको पतले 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 तारों के रूप में कंसिडर करते हैं। तो नरम लोहे का ये पतला पतला तारों का बंडल होगा और इसके ऊपर ये तांबे का मोटा तार ये लपेटा होता है। इसके ऊपर हम तांबे के मोटे तार को लपेट देते हैं अपने उस बंडल के ऊपर और फिर इसमें जो हमारा Alternating Current सोर्स है उसको अटैच कर देंगे और सर्किट में जो भी हमारा बल्ब या ट्यूबलाइट है, जो सोर्स है जिसको हमें यूज जिसमें सप्लाई कराना है उसको हम जोड़ देंगे। तो यहाँ पर जो पतला पतला ये क्रोड है, जो बंडल बनाए हैं लोहे का, इसको हम नरम लोहे का जो बंडल बनाया गया इसको हम क्रोड कहते हैं, इसको हम क्रोड कहते हैं। क्रोड ये क्या है? ये क्रोड है और ये तांबे का मोटा तार होता है, ये तार इस पे लपेटे होंगे, ये हो गया तांबे का तार। और ये आपका क्या है? ये है एसी सोर्स, एसी स्रोत है। तो इसमें होगा क्या कि जो ये तांबे का तार है लपेटा हुआ है, ये तांबे का तार यल का काम करता है, सर्किट में ये यल का काम करता है, ये प्रेरक का काम करता है। तांबे का लपेटा हुआ तार यल का काम करता है। और हम ये जानते हैं कि जब प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में कोई प्रेरक लगा हुआ होता है तो उस समय एवरेज पावर का जो फार्मूला आता है वो एवरेज पावर का formula P is equal to V R M S I R M S into cos phi के फॉर्म में प्राप्त होता है। और परिपथ में जब यल का भी है, भी ये तांबे का तार जो लपेटा हुआ कुंडली है यल का वर्क करता है, यल का भी हेल्प करता है, तो हम ये जानते हैं कि Alternating Current सर्किट के लिए जब परिपथ में यल जुड़ा हुआ होता है तो वहाँ पर वोल्टेज में और करंट में पाई बाई टू का फेज डिफरेंस होता है। तो यहाँ पर जो फेज डिफरेंस बनाएगा फाई, ये पाई बाई टू मीन्स 90 का फेज डिफरेंस बनाएगा। तो हम जो इसमें सप्लाई जा रही है, ये सप्लाई को देखें कि Alternating Current सप्लाई होने से पावर लॉस की क्या स्थिति हो रही है। तो average power P is equal to V R M S I R M S into cos pi by two, cos pi by two. और आप ये जानते हैं कि cos pi by two means zero, cos pi by two means cos ninety means zero. तो हमें ये मिल गया P average equal to V R M S I R M S into zero, that is average power loss आपका मिल गया ज़ीरो। तो यहाँ से हम लोगों ने ये देखा कि अगर सर्किट में हम इस तरीके के डिवाइस बना करके लगा दें तो वहाँ पर जो एवरेज पावर लॉस होगा वो शून्य होगा। एवरेज पावर लॉस शून्य होने का मतलब कि ऊर्जा का क्षय नहीं होगा। जब ऊर्जा का क्षय नहीं होगा तो जो ऊर्जा का क्षय होता है वही ऊर्जा उष्मा के रूप में व्यक्त होती है और सर्किट हमारी गर्म हो जाती है, ऑपरेटस गर्म हो जाता है। तो इस बात से ये चोक कुंडली हमें बचाती है। तो चोक कुंडली एक छोटी सी डिवाइस होगी जो कि Alternating Current सर्किट में हम उसको अगर कनेक्ट कर देते हैं, जोड़ देते हैं, तो एवरेज पावर लॉस को इस कॉन्सेप्ट से ये जीरो कर देगी। और जब औसत शक्ति क्षय शून्य हो जाएगा, इसका मतलब कि एनर्जी का नुकसान नहीं हुआ, ऊर्जा का लॉस नहीं हुआ। जब ऊर्जा का लॉस नहीं हुआ तो इसका मतलब कि वहाँ उष्मा नहीं उत्पन्न होगी। जबकि आइडियल स्टेट मिलता नहीं है, जो ये तांबे का तार है कोई ना कोई कुछ ना कुछ ये भी प्रतिरोध उत्पन्न करता है, इसकी वजह से भी कुछ रुकावट उत्पन्न होती है जिससे पावर हमारा लॉस होता है। लेकिन ये चोक कुंडली के लगा देने से हमें अधिकतम स्थिति ये प्राप्त होती है कि ऊर्जा का क्षय नहीं होगा और सर्किट हमारी गर्म नहीं होगी। That's all.